यार आपको वो mcafee antivirus याद है जो आपके लैपटॉप, कंप्यूटर वगैरह में आता था और जब भी कुछ ज़रूरी काम करने जाओ तभी वो अपडेट होता था, कभी हम अच्छे से काम नहीं कर पाते थे उसकी वजह से। मगर उस एंटीवायरस को जिस इंसान ने बनाया, अगर आप उस इंसान की कहानी सुनने बैठोगे तो आप चौंक जाओगे कि किसी इंसान की ज़िंदगी इतनी वियर्ड कैसे हो सकती है। john mcafee नाम था इस इंसान का और इसने नासा, जीरोक्स और लॉकहीड मार्टिन में भी काम करा था और फिर फाइनली 1987 में इसने ये एंटीवायरस बनाया। उस समय एंटीवायरस इतनी क्रेजी चीज़ थी क्योंकि लोग कंप्यूटर तो चलाना अच्छे से जानते नहीं थे, फिर कंप्यूटर में वायरस आ जाए ये इमेजिन करना लोगों के लिए दिमाग ख़राब हो जाता था और उसके ऊपर कोई इंसान एंटीवायरस बना दे तो बहुत क्रेजी सी चीज़ john mcafee ने उस समय करी और इसकी वजह से ये जो mcafee antivirus है काफ़ी फेमस हुआ। इनकी कंपनी काफ़ी बड़ी हो गई और उस कंपनी में जिस तरह की चीज़ें होती थी वो पढ़कर सुनकर आप काफ़ी शॉक्ड रह जाएंगे। खैर वो तो बात अलग की है, मगर उसके कुछ 10-12 साल बाद john mcafee ने कंपनी छोड़ दी और उसके छोड़ने की वजह से उसे हंड्रेड मिलियन डॉलर्स मिले। अच्छा, john mcafee ने इसके साथ और भी बहुत सारे उल जलूल काम कर रखे थे और यूएस के अंदर उसे पता था कि अगर वो रहता रहा तो फिर उसके ऊपर कानूनी शिकंजा कसा जा सकता है। तो उसने 2008 में जब क्रैश देखा, मार्केट पूरी तबाह होते हुए देखी, तो उसने कहा कि मैं belize जाता हूँ। belize एक छोटा सा आइलैंड है यूएस के पास में ही। तो वो belize के आइलैंड में पहुंच चुक-, पहुंच गया और तब तक john mcafee के ना दो बार डिवोर्स हो चुके थे और belize के आइलैंड में उन्हें एक यंग माइक्रोबायोलॉजिस्ट मिली जिसके साथ john mcafee रहने लगा और फिर उसने कहा कि चलो एक और नई कंपनी बनाते हैं, जो आप रिसर्च कर रहे हो वो बहुत अच्छा है। तो john mcafee ने वहाँ पर एक लैब वगैरह बनाई और काफ़ी वो पैरानॉइड हो चुका था, तो उसने बहुत सारे कुत्ते वुत्ते पाल लिए और वहाँ की जो लोकल पुलिस थी, क्योंकि mcafee काफ़ी अमीर आदमी था तो उसने पुलिस को भी अपने साथ मिला लिया, तो काफ़ी सिक्योरिटी वगैरह बीफ अप करके वहाँ पर रहता था और थोड़ा सा पैरानॉइड हो चुका था और ड्रग अब्यूज़ बहुत एक्सेसिव करता था। john mcafee के आदतों से परेशान होकर इस माइक्रोबायोलॉजिस्ट ने कहा कि मैं आपको छोड़कर यूएस जा रही हूँ। माइक्रोबायोलॉजिस्ट का यह आरोप है कि john mcafee ने उसे ड्रग देकर रेप किया और मर्डर तक करने की कोशिश करी। हालांकि वो कहीं ना कहीं से बचकर यूएस चली गई और यूएस में जाकर उन्होंने कहानी एफबीआई को तो बताई, बट चूंकि mcafee ऑलरेडी यूएस के बाहर था, एफबीआई इस मामले में कुछ ज़्यादा कर नहीं सकती थी। अब mcafee belize के आइलैंड पर रहते हुए भी अपने कांड करने की आदतों से बाज नहीं आया। इसका एक वहाँ पर पड़ोसी रहता था, जिस पड़ोसी ने इस बात पर कई बारी दिखाया कि भाई आपके कुत्ते मुझे पसंद नहीं है, और एक दिन अचानक से john mcafee के कुत्ते को किसी ने पॉइजन देकर मार दिया और उसके कुछ समय के बाद उसके पड़ोसी की जो लाश थी वो गोली लगी हुई लाश वहां पर बरामद हुई और इस केस में john mcafee का नाम आया। john mcafee ने भागने की कोशिश करी मगर वो गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन उसके बावजूद भी इस क्रिमिनल केस में वो कभी भी चार्ज उसके ऊपर प्रूव नहीं हो पाया। ये केस था 2012 का। इसके बाद 2014 से 18 के बीच में john mcafee ने बहुत सारा पैसा बनाया क्रिप्टो करेंसी, कंसल्टिंग वर्क और भी तमाम सारे कामों से।
अब उसके बिजनेसेस यूएस में ऑपरेट करते थे, वो बाहर रहता था। बट प्रॉब्लम ये हो गई कि mcafee ने 14 से 18 के बीच में टैक्सेस नहीं भरे और यूएस की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज इसको लगातार ढूंढ रही थी कि भाई इसने टैक्सेस नहीं भरे, इसको वापस लेकर आओ, इससे टैक्स लो और या फिर इसे सजा दो। तो स्पेन के अंदर अक्टूबर 2020 में इसे फाइनली अरेस्ट कर लिया गया और ये कहा गया कि देखो अब इस इंसान को हम वापस यूएस लेकर जाएंगे और वहाँ पर जो भी है, कहते थे इसको 30 साल तक सज़ा हो स-, हो सकती है और भी सारी चीज़ें हो सकती हैं। और उसके बाद इसको स्पेन के अंदर जेल में रखा गया और यूएस ने लगातार इसमें एक्स्ट्राडिशन की रिक्वेस्ट डाली। एक्स्ट्राडिशन की रिक्वेस्ट मतलब जैसे हम नहीं कहते कि विजय माल्या को हम भारत लेकर आएंगे, तो इंडिया एक्स्ट्राडिशन की रिक्वेस्ट डालता है यूके में। तो ऐसे ही यूएस ने फ्रा-, स्पेन में डाल रखी थी और स्पेन ने फिर बाद में इसको परमिशन दे दी। स्पेन की जेल के अंदर बैठे बैठे john mcafee को ये पता था कि अब उसे कुछ ही समय बाद यूएस भेज दिया जाएगा और उसके आगे की पूरी ज़िंदगी नरक होने वाली है, अब उसके लिए कुछ ज़्यादा बचा नहीं है। इवेंचुअली एक दिन ऐसा आया कि उस जेल के कमरे से john mcafee की लाश बरामद हुई।
John McAfee found dead today in a prison cell in Spain.
लोगों ने कहा कि यह सुसाइड है, मगर john mcafee की इतनी crazy life में उसकी जो एंडिंग है वो सिंपल कैसे हो सकती थी? जैसे ही सुसाइड की खबर निकली वैसे ही john mcafee का Twitter पर एक ट्वीट निकल कर आया जो उसने दिसंबर 2019 को करा था। उसने अपने बाजू पर एक टैटू बनवा कर ये लिखा था कि मुझे पता है कि मुझे यूएस की अथॉरिटीज़ मारने के लिए तैयार हैं, अगर कभी भी मेरी लाश बरामद होती है कहीं से भी तो ये मत समझना कि मैंने सुसाइड करा है, समझ लेना कि मुझे मारा गया है। ये थी crazy life and death of John McAfee. अब चूंकि Twitter की बात चली है तो Twitter पर john mcafee कैसे खुद को डिस्क्राइब करते हैं ये भी आप देखते चलो। Twitter पर वो लिखते हैं कि that he is a lover of women, adventure and mystery. और उन्होंने 16 जून को ये भी ट्वीट करा था कि यूएस की अथॉरिटीज़ को लगता है कि उनके पास कोई हिडन क्रिप्टो है, मगर उन्होंने कहा कि मेरी सारी असेट्स जो हैं वो सीज हो चुकी हैं, मेरे जितने फ्रेंड्स हैं वो डर के मारे मुझसे सारा अपना नाता तोड़ चुके हैं, मेरे पास कुछ नहीं है, लेकिन मुझे किसी भी बात का कोई अफसोस नहीं है। I think इनका जो ये ट्वीट है ये इनकी पूरी ज़िंदगी की जो फिलॉसफी है उसको एक साथ बांध कर आपके सामने प्रेजेंट कर देता है that how crazy and weird the life and times of John McAfee truly were. I hope you like this video, थोड़ा इंटरेस्टिंग लगा होगा। आप इसके बारे में और पढ़िएगा। There is a channel called J Aubrey Y T, बहुत इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंट्रीज बनाते हैं वो। उन्होंने john mcafee के ऊपर डॉक्यूमेंट्री बनाई है, एक एच बी ओ की अलग से डॉक्यूमेंट्री है इनके ऊपर, तो अगर आपको कभी समय मिले आप ज़रूर देखिएगा। इंटरेस्टिंग है, काफ़ी मज़ा आएगा आपको देखने में और बहुत सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी जो मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर पाया। I hope you like it. हर फ्राइडे इसी तरह के वीडियोज़ मिलते हैं। Do subscribe for more such videos ahead. Like this video, share it with your friends and I will see you soon in another video. तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।